हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू हैस्टेग घरका खाना नवरात्री स्पेशल और आज मैं बनाने जा रहे हूं इस नवरात्रियों में आलू की भुजिया चोकी बनाना भोगत ही असान है वेट उस्ते पहले मैं आपसे यह कहना चाहूंगे कि अगर आपको हमारे वीडियो आते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूलें सुभूजिया बलाने के लिए हमें जिन सामग्रों क्या उशक्ता होगी वह है उबलेव आलू पिसी हुए जीरा काले मिर्श पिसा हुए सौब नमक स्वादानुसार और आरा रोट नमक हम साधा नमक की कि आख अज़ करें आफ दो कर देंगे सबसे पहले हम इन आलू को ग्रेट कर लिए और इन्हें हम अच्छे से मिक्स करकर एक दोत्यार कर लिए अब इसमें दो से तीन बड़े चार में हम आयो और रोट मिलाएंगे इसमें हम आटा चिमर जिरा पाउडर अटा जिनमर चाली कि इस तरह से हांतों से मिक्स करते हुए हमें इनका डो बनाना है और जब हमारा डो बन जाएगा तो हम इनके लंबे लंबे रोस हम पैसा यहांब यहांगे और हम इसमय बना यहां दोडे दीब करना एक लूदया mark awaited जो हमारे मशीन का हैंडल है उसके भी तर्वी को हम थोड़ सी ग्रीस करके और इस तरह से हम इसे बंद करके अपने मशीन को और कढ़ाई में आवाला तेल अल्डेडी गरम हो रुका है तो इसमें हम इस सेव को इस तरह से गुमाते हुए डालेंगे ध्यान रहें कि एक बार मे सेवर तो जल्दी लाल हो जाती है और इस तरह से पलटकर हम इसे दोनों तरफ से अच्छे से हम शेड़ में ड्यॉगे देखिए हमारी जो सेव है यह दूसरे तरफ से भी अच्छे से लाल हो चुकी है अब हम इसे अच्छे से छान करके निकाल लेंगे और एक दूसरे बतन में रखेंगे जिसलिकी इसमें बचा हुआ तेल भी निकल जाए और अब हम अपने दूसरे राउंड को भी कढ़ाई में बचाए अच्छे सेुग्ष कर लेंगे सुबाकि सारी सेव को भी एसे हमें क्रहर में डालते हुए और रोज करना है सेव हमारी तैयार हो चुकी इसका तेल अच्छे से रीच चुका है अब इसे एक दूसरे डिश्विंग बॉल में जिसमें हमें ते निकालना है इसमें नि झाल झाल